आज के वीडियो में हम जानेंगे कि गाड़ी का टायर जब पंचर हो जाए तो उसे कैसे बदलें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप ऐसे जगह पर होते हैं, ऐसी रोड पर होते हैं जहां कोई मैकेनिक आपको नहीं मिलता है। सूना सा रोड हो और कोई हेल्प करने वाला नहीं हो और उस जगह पर टायर पंचर हो जाए तो क्या करेंगे। तो ये भी हमें आना चाहिए ना कि टायर कैसे बदलने खुद से। तो आज इसी चीज़ को देखेंगे इस वीडियो में और इसी चीज़ को सीखेंगे। हमारे गाड़ी के डिक्की में एक स्टेपनी होता है ऐसे, जहां गाड़ी का टायर एक्स्ट्रा रखा जाता है। तो इस टायर को हमेशा टंच रखें, फिट रखें, पंचर, हवा सब कुछ चेक करके। तो टायर को निकाल लिया गया है। अब इसके अंदर जो टूल्स होते हैं ये देखिए, इस तरीके का ये सारा टूल्स है जिससे टायर चेंज किया जाएगा, जिसकी हेल्प से। हमारे गाड़ी की टायर की हालत आप देख सकते हैं, एकदम से पस्त है। तो पहले हम इस टूल को निकालेंगे और इसको इस तरीके से घुमाते हुए थोड़ा सा इसे नीचे करेंगे। ये जो ऊंचा लग रहा है आपको इतना, ये अभी थोड़ा सा नीचे हो जाएगा इस तरीके से ढीला करने से, इसे घुमाने से स्क्रू को, और फिर हम इसे गाड़ी के नीचे फिट करेंगे। ये अब हम इसे गाड़ी के नीचे, तो आपको क्या होगा कि नीचे झांक कर देखना होगा कि गाड़ी का ये जो टूल है वो कहाँ पे एग्जैक्ट फिट करना चाहिए। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर फंसा कर इसमें फिट करके और फिर अब हम इसमें ये टूल लगाकर इस तरीके से घुमाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी कि कौन सा चीज़ हमें किस टाइम यूज़ करना है और कैसे यूज़ करना है। इस टूल का यही काम है कि ये नीचे से थोड़ा सा सपोर्ट देता है, ऊपर करता है पीछे वाला पार्ट को या आगे वाला, जहाँ भी आप इसे फिट करेंगे तो ये गाड़ी को थोड़ा सा ऊपर कर देगा। तो आप देख सकते हैं कि पीछे का जो हिस्सा है गाड़ी का, इस टायर के पास का, ये थोड़ा सा ऊपर हो गया है, जिसकी वजह से हम टायर को निकाल सकते हैं हम आराम से। ये देखिए, इसके बाद ये वाला टूल आपको लेना है और नट बोल्ट में इस तरीके से फंसा कर जिस तरफ आपके गाड़ी का फ्रंट है उस तरफ इसको ऐसे मूव कीजिए। नट बोल्ट को बहुत टाइट कसा जाता है तो आप इसके ऊपर चढ़कर इसे ढीला कर सकते हैं इस तरीके से। और गाड़ी के ये टायर को चेंज करते समय अपने गाड़ी का हैंड ब्रेक ज़रूर लगा कर रखें, तभी आपको इसे चेंज करने में आसानी होगी। नट बोल्ट सब खुल गया है हमारा। अब टायर को निकाल लेंगे और इसमें अब जो स्टेपनी में हमारा सही टायर है उसे फिट करेंगे। तो यहाँ पर आपको सब नट को ध्यान में रखना होगा, जो होल है जिसके लिए बना हुआ उसमें इसे फिट कर दें और उसके बाद इसका जो नट बोल्ट है उसे लगा लें। पहले हाथ से इसी तरीके से आप लगा लें, टायर को सीधा करते हुए, सपोर्ट लेते हुए दूसरे हाथ का, और उसके बाद हम फिर टूल से इसे टाइट करेंगे।
अब टूल से इसे इस तरीके से पहले जितना हाथ से हो पाता है उतना हाथ से कर लेंगे और उसके बाद फिर पैरों का भी आपको सहारा लेना पड़ेगा इसे टाइट करने के लिए। हर नट बोल्ट को इसी तरीके से हम टाइट कर लेंगे, थोड़ा सा चढ़ चढ़ कर। अब अपनी गाड़ी के नीचे से ये टूल भी निकाल लेंगे। तो पहले जिस डायरेक्शन में हमने घुमाया था उसके अपोजिट डायरेक्शन में घुमाकर इसे हम पहले वाले शेप में ले आएँगे, मतलब फ्लैट कर लेंगे, इसे छोटा कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे। गाड़ी जब नीचे आ जाए, मतलब चक्का जब ज़मीन पे आराम से आ जाए, उसके बाद आप नट बोल्ट को एक बार फिर से कस लीजिए और श्योर हो जाइए कि खूब अच्छे से कस गया है। और इस टूल्स को हम फिर से इसी बॉक्स में डाल लेंगे, जैसे था पहले वैसे ही। और हर टूल के लिए एक मार्क बना हुआ है कि कौन सा टूल किसके अंदर जाएगा, ये देखिए। उसी तरीके से यहाँ भी ये मार्क बना हुआ है। तो अब ये पंचर वाले टायर को फिर से डाल लेते हैं इस डिक्की में और इस टूल्स को भी। तो इस तरह से कभी भी ज़रूरत पड़े तो अपने टायर को आप कहीं भी बदल सकते हैं, मैकेनिक की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। Take care and good bye.